वेलकम तो कुकिंग विद गुरकी रत आज हम बनाएंगे अनियन पकोड़ा रेसिपी बहुत ही टेस्टी बनते हैं चलिए हमारा अनियन पकोड़ा रेसिपी बनाना हम शुरू करते हैं हमारे यूट्यूब चाइनल को सबस्क्राइब करें एंड बाल आइकन दमाए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए अनियन पकोड़ा बनाने के लिए हमने यह एक बड़ा अनियन लिया था उसे हमने लंबा-लंबा कर लिया है यह हमने एक बड़ा बाउल लिया है, इसमें डालेगे हम onion, उपर से डालेगे एक कब बेसन, आप बेसन की quantity आप ज़ाधा कम कर सकते हैं, इसमें हम डालेगे नमक, नमक आप अपने टेस्ट के एकॉर्डिंग ज़ाधा कम कर सकते हैं, थोड़ा सर डालेगे इसमें गरम मसाला, थोड़ी सी रेट चिली पाउडर थोड़ी सी हरी मिच थोड़ा सा किच्छन केंग मसाला थोड़ी सी कसूरी मेथी अभी से हम कर देंगे अच्छे से मिक्स अभी से मिक्स करने के लिए पानी का हम इस्तिमाल नहीं करेंगे इसमें करेंगे हम लस्टी का इस्तमाल अगर आपके पास लस्टी अवेलेबल नहीं है तो आप दहीं भी यूज़ कर सकते हैं ये देखिए कितने अच्छे से मिक्स हो चुका है हमें इतना ही थिक बैटर चाहिए अभी चलते हैं कडाई की जरुफ ये हमने कडाई लिया है कैस को हमने लो मीडियम फ्लेप पर रखा है अभी हम हमारे पकोडों को हम ढालते चाहेंगे कडाई में ये देखिए जो पकोडों हमने पहले डाले थे वो हमारे बख चुके हैं उन्हें हम निकाल देंगे जो बाकी के बचके हैं इसे हमें एक बार हिला देंगे पलट देंगे ये देखिए बाकी के पकोडों भी हमारे पक चुके हैंने भी हम निकालने के प्लेट में ये देखिए हमारा अनियन पकोड़ा रैस्पी बनके रैडी है बहुत ही अच्छे बने हैं बहुत ही रिस्टी बने हैं हमारी वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए ट्मेंट कीजिए थैंक्स फॉर वाचिंग हमारी बने हैं बने हैं